ओके, तो चलिए आज का सेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज का सेशन में हम लोग अपने यूनिट 1 मोनोलिथिक टेक्निक्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। मोनोलिथिक टेक्निक नाम से आपको क्या पता चलता है, मोनो मतलब सिंगल, लिथिक मतलब लिखना। तो आप एक चिप बेसिकली देखिए, अगर आप कोई चिप बनाते हैं, ठीक है, आगे जाके आपको इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री में आपको अगर देख पा रहे होंगे, आपका हर चीज में एक चिप होता है, ठीक है। वो चिप बनता कैसे है, मतलब उस चिप में कहीं ना कहीं डिजाइन होता है। क्या अपन ऐसा करते हैं क्या कहीं पे भी डायोड फिट कर दिए, कहीं ट्रांजिस्टर फिट कर दिए, कहीं कुछ फिट कर दिए? ऐसा नहीं होता है। जैसे आपका एक घर बनता है, घर का एक प्रॉपर लेआउट बनता है, है ना, जिस घर का नक्शा बनता है, उस घर के नक्शे में जैसे यहाँ बेडरूम होगा, यहाँ हॉल होगा, यहाँ किचन होगा, उस हिसाब से वो नक्शा में फिर बिल्डिंग मटेरियल्स बनाया जाता है और फिर वो घर का नक्शा बनता है। सेम प्रकार से अगर आप चिप की तरफ देखेंगे तो चिप में जहाँ कहाँ डायोड लगेगा, कहाँ ट्रांजिस्टर लगेगा, उसका जो लेआउट बनता है और उसमें तो आप ये समझ पा रहे होंगे कि मोनोलिथिक टेक्निक में मोनो मतलब एक सिंगल चिप में, एक सिंगल वेफर में हम लोग कुछ चीज लिख रहे हैं, मतलब कुछ पैटर्न बना रहे हैं और उस चीज की टेक्निक को हम लोग यहाँ देखने वाले हैं। तो हम बेसिकली अगर आप देखेंगे तो एक पूरा हम एक रॉक, जो क्वार्ट्जाइट का रॉक होता है, एक रेत का SiO2, वहां से हम कैसे यहाँ तक पहुंच जाते हैं, इस पूरी टेक्निक को हम इस चैप्टर में देखने वाले हैं। और उसके बाद फिर आपको ये भी देखना है कि एक डायोड बनाने के लिए कैसा क्या टेक्निक अपनाना चाहिए, क्योंकि डायोड भी एक छोटा सा इक्विपमेंट है, वो कैसे बनता है, ट्रांजिस्टर कैसे बनता है, जेफेट कैसे बनता है, मॉसफेट कैसे बनता है, ये सब चीज हम लोगों को यहाँ पे देखना है। और उसके बाद हमको देखना है कि इसके एडवांटेज और लिमिटेशंस क्या क्या हैं, ठीक है। ये सारी चीजें हम लोगों को ओवरऑल इस चैप्टर में कवर अप करनी है। तो चलिए मैं आपको सबसे पहला जो टॉपिक है मोनोलिथिक टेक्निक में, सबसे first topic the basic fabrication sequence, इससे मैं स्टार्ट करना चाह रहा हूँ। बेसिक फैब्रिकेशन सीक्वेंस क्या कहता है कि आप जब फैब्रिकेशन करेंगे, मतलब शुरू से एक क्वार्ट्जाइट से लेके ये पूरे चिप तक, ये कैसे होगा, एक एक स्टेप कैसे होगा, 9-10 स्टेप हैं और आपको वो जो स्टेप है वो सीक्वेंस वाइज है, वो बिल्कुल उसका सीक्वेंस ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई आप ऐसा घर बनाते समय ऐसा तो नहीं करते हो ना कि आप पहले छत ढलाई करते हो उसके बाद फिर यहाँ पे उसका दीवार बनाते हो, ऐसा तो नहीं करते हो ना। तो वैसा ही आपको इसमें भी जो सीक्वेंस फॉलो होगा वो सीक्वेंस को उसी हिसाब से फॉलो करते जाना है। तो फर्स्ट क्लास में मैं आप लोगों को बेसिक फैब्रिकेशन सीक्वेंस की तरफ आगे बढ़ना चाह रहा हूँ, तो आगे बढ़े अपन। ओके, तो चलिए हम लोग अपना स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं और इस स्टार्टिंग में जो हमारा बेसिक फैब्रिकेशन सीक्वेंस है, बेसिक फैब्रिकेशन सीक्वेंस, इसका जो सबसे फर्स्ट स्टेप है, ठीक है, इसका जो सबसे फर्स्ट स्टेप है वो क्या है, वो है कि आप सबसे पहले आपको पता है कि सिलिकॉन का, क्योंकि हम लोग आप जानते हैं कि सेमीकंडक्टर सिलिकॉन और जर्मेनियम दोनों होते हैं, है ना, और भी बहुत सारे होते हैं, लेकिन आप लोग हम लोग बेसिकली इन जनरल सिलिकॉन को ही प्रीफर करते हैं क्योंकि पूरे वर्ल्ड में सबसे ज्यादा प्रचुर मात्रा में सिलिकॉन ही पाया जाता है, तो वो बहुत चीप होता है। और हालांकि कंडक्टिविटी वगैरह के टर्म्स में देखेंगे तो जर्मेनियम ज्यादा अच्छा है सिलिकॉन से, लेकिन ये उतनी ज्यादा मात्रा में नहीं पाया जाता जितना सिलिकॉन है, इस वजह से ये थोड़े से महंगे होते हैं। तो हम लोग सिलिकॉन के ऊपर आगे बढ़ते जाएंगे और सिलिकॉन की बात करेंगे कि सिलिकॉन का जो क्रिस्टल है उसको सबसे पहला जो स्टेप होगा वो होगा growth and refining of silicon crystal. मतलब एक जो रेत का है आपका क्वार्ट्जाइट मटेरियल है, वो मटेरियल से कैसे हम धीरे धीरे ग्रो करते हैं सिलिकॉन के क्रिस्टल को और रिफाइन करते जाते हैं, क्योंकि वो तो शुद्ध होता नहीं है, उसको शुद्ध करना पड़ता है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और हम सबसे फर्स्ट स्टेप देखते हैं। आप स्टेप्स को नोट डाउन करते रहिएगा या फिर बाद में आप इसका रिकॉर्डिंग देख लीजिएगा। Growth and refining of silicon crystal. तो देखिए आपको मैं बता देता हूं कि जो आप सिलिकॉन क्रिस्टल देखते हैं या जो चिप आप देखते हैं वो अगर बेसिक देखें तो वो यहां से बनता है। इस मटेरियल को आप कभी कभी आप देखे होंगे, रेत वगैरह में गए होंगे तो आपको छोटा छोटा ऐसा टाइप का मटेरियल दिखता है। कभी देखे होंगे ऐसा, कभी रेत वेत में गए होंगे या कुछ जमीन में ऐसा टाइप का देखे होंगे कभी? ध्यान आ रहा है क्या आप लोगों को?
Yes sir.
Yes sir.
कभी कभी देखे ही होंगे।
Yes sir.
ये जनरली हम सब बालू वगैरह रेत वगैरह में ऐसा छोटे छोटे चीज देखते हैं। बेसिकली ये रॉक आप बोल सकते हो, ये एक पत्थर है बेसिकली सैंड का ही, जिसको हम लोग रॉक SiO2 कहते हैं, या फिर इसका नाम है क्वार्ट्जाइट, ठीक है, क्वार्ट्जाइट। तो क्वार्ट्जाइट से ही सारा चीज हमारा सिलिकॉन बनता है। हम रॉक SiO2 जो है क्वार्ट्जाइट, इसी से हम बनाते हैं। तो सबसे फर्स्ट चीज ये है कि ये चीज को हम इस चीज में कैसे कन्वर्ट करें। सबसे पहला जो क्वार्ट्जाइट कन्वर्ट होता है वो बनता है MGS में। MGS क्या है? Metallurgical grade silicon. देखो सिलिकॉन तो ये भी था, सिलिकॉन तो ये भी है, सिलिकॉन ये भी है, सिलिकॉन ये भी है, लेकिन चारों में अंतर आपको दिखेगा। कैसे? देखिए ये सिलिकॉन में SiO2 भी है, मतलब ऑक्साइड की मात्रा भी है, ठीक है, चीजों को हटाना पड़ेगा, चीजों को प्योर करना पड़ेगा। तो और ये वाला जो आप देख पा रहे होंगे, ये वाला जो, इसको बोलते हैं मेटलर्जिकल ग्रेडेड सिलिकॉन, जो इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री में हम यूज नहीं कर पाते ये, क्योंकि उतना प्योर नहीं होता। ये वाला जो आप पोर्शन देख पा रहे हैं ये है इलेक्ट्रॉनिकली ग्रेडेड सिलिकॉन, जिसको हम EGS बोलते हैं, ठीक है। लेकिन ये EGS भी आपका पॉलीक्रिस्टल बनता है। पॉलीक्रिस्टल और सिंगल क्रिस्टल आप लोग अब समझ रहे होंगे, क्योंकि मैं आपको फर्स्ट यूनिट बेसिक वाले जो यूनिट है उसमें आपको मैं पॉलीक्रिस्टल और सिंगल क्रिस्टल बताया था, ठीक है। पॉलीक्रिस्टल मतलब एक ही आपका सरफेस में बहुत सारे छोटे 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 ऐसे ग्रेन्स बन जाते हैं, उसमें अपने जो एटम्स होते हैं अलग अलग अरेंज होते हैं। और आपका सिंगल क्रिस्टल क्या होता है, सिंगल क्रिस्टल उसमें सारे जो एटम्स है वो एक तरीके से अरेंज होते हैं, चाहे वो इस दिशा में हो या किसी दिशा में हो, लेकिन एक तरीके से अरेंज होते हैं पूरे क्रिस्टल भर, उसको सिंगल क्रिस्टल कहते हैं। तो कायदे से क्या होता है कि क्वार्ट्जाइट से आपका बनाया जाता है metallurgical graded silicon, metallurgical graded silicon से बनता है इलेक्ट्रॉनिकली ग्रेडेड सिलिकॉन, और ये इलेक्ट्रॉनिकली ग्रेडेड सिलिकॉन जो होता है वो पॉलीक्रिस्टल नेचर होता है। तो हम उसको क्या करते हैं, EGS single crystal silicon में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला जो स्टेप है growth and refining of silicon crystal, उसमें चार सब स्टेप हैं। सबसे पहला क्वार्ट्जाइट से तीन सब स्टेप हैं, क्वार्ट्जाइट से MGS में कन्वर्ट करना, MGS से EGS में कन्वर्ट करना जो कि पॉलीक्रिस्टल होगा, और पॉलीक्रिस्टल से सिंगल क्रिस्टल में कन्वर्ट करना। तो ये तीन सब स्टेप यहाँ पे होते हैं, ठीक है। कैसे होते हैं इसका ना क्या है, मैं एक एक स्टेप को ना डिटेल में आपको बताऊंगा, क्योंकि ये वाला जो है वो इधर कैसे कन्वर्ट हुआ, ये इधर कैसे कन्वर्ट हुआ, उसका पूरा प्रोसेस है, उसका एक मेथड है। वो मेथड को मैं आप लोगों को जब ये फर्स्ट टॉपिक खत्म होगा फैब्रिकेशन सीक्वेंस, तो आपको डिटेल में एक एक टॉपिक डिटेल में बताऊंगा। लेकिन अभी सीक्वेंस याद रखने के लिए सबसे पहला टॉपिक याद रखना जरूरी है। सबसे पहला टॉपिक मतलब जो फर्स्ट स्टेप है वो है growth and refining of silicon crystal. इसमें सबसे पहला क्या होगा, क्वार्ट्जाइट से मेटलर्जिकल ग्रेडेड सिलिकॉन में कन्वर्ट होगा। दूसरा स्टेप क्या होगा, मेटलर्जिकल ग्रेडेड सिलिकॉन से इलेक्ट्रॉनिकली ग्रेडेड सिलिकॉन में कन्वर्ट होगा ये, ठीक है। और तीसरा जो है आपका इलेक्ट्रॉनिकली ग्रेडेड सिलिकॉन से आपका EGS में ही कन्वर्ट होगा, लेकिन ये क्या होगा, पॉलीक्रिस्टल होगा, और ये क्या होगा, सिंगल क्रिस्टल। जो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ये जो सिलिकॉन है ये बिल्कुल सिंगल क्रिस्टल मटेरियल है, बिल्कुल ऐसा सिलेंडर में है, इसको ऐसे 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 काटा जाता है आरी वगैरह से, वो है आपका वेफर बन जाता है। तो ये जो आपका ये दिख रहा होगा, ऐसे काट काट के ऐसा वेफर बनाया जाता है और इसी पे सारा काम किया जाता है, ठीक है। ये जो गोल सा आपको दिख रहा होगा ये वेफर है, इसी पे ऐसा काम किया जाता है। तो ये है आपका first step, growth and refining of silicon crystal. ये समझ में आया कि आप लोगों को?
First step.
Yes sir. Yes.
मैं अभी जैसे जैसे स्टेप आगे बढ़ते जाएंगे मैं बीच बीच में बार बार स्टेप पूछता जाऊंगा, क्योंकि वो दसों स्टेप सीक्वेंस में याद रखना बड़ा जरूरी है, ठीक है। क्योंकि आपको मैं क्यों बार बार बोल रहा हूँ, जैसे बार्क एग्जाम में मैं एक बार बार्क एग्जाम मतलब दिया था, तो उसमें ये क्वेश्चन ना पूछा था कि VLSI fabrication sequence में आप इनको अरेंज वाइज करिए। 4 1 2 3 4 स्टेप दिए हुए थे और आपका ऑप्शन था कि 1 2 3 4 आएगा या 4 3 2 1 आएगा, ऐसे टाइप के आते हैं, तो आपको उस लिए आपको याद रखना जरूरी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आपको ये समझ में आ गया होगा फाइनली कि इस वाले से ये बन गया आपका, मतलब ये आपका सिलेंडर बन गया। अब इसको क्या करना है, ठीक है, आगे अपन देखते हैं। नेक्स्ट जो स्टेप है वो है एपिटैक्सियल ग्रोथ, ठीक है। एपिटैक्सियल ग्रोथ का मतलब देखो, एपिटैक्सी शब्द का मतलब ये होता है कि एक के ऊपर एक। एपिटैक्सी शब्द का मतलब होता है एक के ऊपर एक। तो सेकेंड स्टेप जो है आपका एपिटैक्सियल ग्रोथ होता है। एपिटैक्सियल ग्रोथ मतलब देखिए एक सिलिकॉन का सरफेस आपका बन गया, जो बढ़िया अभी यहाँ पे अपन देखे थे। अब अपन सिर्फ इसकी बात करेंगे, ठीक है, ये वेफर की बात करेंगे। तो ये वेफर आपका बन गया है, ठीक है। अब अपन क्या चाहते हैं कि इसके ऊपर अगर कोई और लेयर अपन डालना चाहते हैं, ठीक है, ये तो सिलिकॉन का लेयर है, अभी इस सिलिकॉन के ऊपर और अपन प्योर सिलिकॉन डालना चाहते हैं तो अपन क्या कर सकते हैं, या फिर अगर अपन को किसी और मटेरियल का किसी और मटेरियल पर, जैसे आपको मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं कि एपिटैक्सियल जो ग्रोथ होता है वो दो प्रकार से होता है। एपिटैक्सियल जो ग्रोथ है वो दो प्रकार से होता है, एक होता है होमो एपिटैक्सी और एक होता है हेट्रो एपिटैक्सी, ठीक है। होमो एपिटैक्सी और हेट्रो एपिटैक्सी, इसका मतलब यह है कि अगर मान लीजिए सिलिकॉन का सरफेस है और उसके ऊपर मैं फिर और एक सिलिकॉन का लेयर बनाना चाहता हूं, जैसे आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि मान लीजिए एक लेयर है, इसके ऊपर मैं एक और लेयर चढ़ा दिया, फिर और लेयर चढ़ा दिया, इसको क्या बोलते हैं, एपिटैक्सी ग्रोथ बोलते हैं। तो अगर मैं सिलिकॉन के ऊपर फिर सिलिकॉन का ही लेयर और चढ़ाना चाहूं तो उसको होमो एपिटैक्सी बोलते हैं। होमो का मतलब ही होता है सेम सेम टाइप का, और हेट्रो मतलब थोड़ा अलग होता है। तो अगर मान लीजिए मैं सिलिकॉन के लेयर के ऊपर अगर मैं मान लीजिए सेफायर डालना चाहता हूं या कोई और मटेरियल डालना चाहता हूं, तो उस टाइप के ग्रोथ को अपन बोलते हैं हेट्रो एपिटैक्सी। जैसे यहाँ पे ये नीला दिख रहा होगा, इसके ऊपर लाल बिछा दिया, तो ये हेट्रो एपिटैक्सी है, ठीक है। ये कैसे होता है, तो यहाँ पे एक आपका टेक्निक दिया हुआ है जिसमें हम लोग ये सिलिकॉन वेफर को ऐसे आड़ा अपन ऐसे खड़े फॉर्म पे ऐसे रखते जाते हैं और अपन यहाँ पे गैस छोड़ते जाते हैं यहाँ पे, और वो उसके ऊपर में एक लेयर बनाते जाता है, तो उसको बोलते हैं एपिटैक्सियल ग्रोथ, ठीक है। अगर आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे ये ऐसा है, इसके ऊपर एक लेयर बढ़ा, इसके ऊपर और लेयर बढ़ते गए बढ़ते गए, ऐसा अपन कर सकते हैं। तो एपिटैक्सियल ग्रोथ है। तो अब आपको मैं फिर से समराइज करता हूं। पहला स्टेप था कि हमने एक वेफर बनाया, दूसरा स्टेप क्या है, वेफर के ऊपर आपने एक लेयर और चढ़ा दिया, अगर आपको मन है चढ़ाने का तो ये है epitaxial growth. Second step clear है सबको?
Yes sir.
ठीक है। साथ में आपको बता देता हूं ये किया कैसे जाता है। ये दो मेथड से किया जाता है, इसको करने के दो मेथड है। एक है आपका CVD, ठीक है, और दूसरा है MBE। CVD का मतलब होता है chemical vapour deposition, chemical vapour deposition, और दूसरे का होता है मॉलिक्यूलर बीम एपिटैक्सी, ठीक है, मॉलिक्यूलर बीम एपिटैक्सी। ये सब क्या क्या होते हैं ये सब मैं आपको धीरे धीरे करके बताऊंगा। ये वैसे भी VLSI fabrication एक पूरा सब्जेक्ट होता है एमटेक का, तो मैं पूरी कोशिश करूंगा, क्योंकि अब सिर्फ लास्ट यूनिट बचा हुआ है, तो मैं आपको जितना डिटेल से डिटेल हो सके इसको मैं बताऊंगा, ताकि आपको आगे पीछे कभी भी कोई परेशानी ना हो। तो ये दो मेथड से होते हैं। अच्छा, इसके पहले मैं ये वाला मेथड आपको बताना भूल गया मेरे ख्याल से। देखिए इस वाले मेथड, इसका जो मेथड होता है वो तो ठीक है, नॉर्मल है, आपको बताऊंगा। ये वाला, ये यहां से यहां जो कन्वर्ट होता है ना इलेक्ट्रॉनिकली ग्रेडेड सिलिकॉन से, मतलब पॉलीक्रिस्टल से सिंगल क्रिस्टल, उसके तीन मेथड होते हैं। सबसे पहला मेथड होता है आपका, एक मिनट, हाँ, सबसे पहला मेथड होता है CZ method, ठीक है, इसको बोलते हैं जोक्लास्की मेथड। दूसरा होता है FZ method, जिसको बोलते हैं फ्लोट जोन मेथड, और तीसरा होता है ब्रिजमैन मेथड। तो ये सब हम लोग बाद में देखेंगे, अभी बस आप नाम सुने सुने रहो, नाम सुने रहोगे तो आपको बाद में फिर याद आएगा, लेकिन याद जो करना है वो उसका स्टेप याद करना है, फर्स्ट स्टेप और सेकंड स्टेप। सेकंड स्टेप के अंदर CVD method, MBE method, ठीक है। आगे बढ़े अपन थर्ड स्टेप की तरफ,
Yes sir.
ठीक है। थर्ड स्टेप आपका, थर्ड स्टेप कहलाता है ऑक्सीडेशन मेथड। अब मुद्दे की बात ये आई कि आपने सिलिकॉन वेफर लगा दिया, आपने मन चाहा कोई भी जो आपको लेयर चढ़ाना था, मान लो सिलिकॉन के ऊपर सिलिकॉन ही चढ़ाना है, आपने चढ़ा दिया, बढ़िया केमिकल वेपर डिपोजिशन से आपने ये लेयर चढ़ा दिया, ठीक है, अच्छी बात है। अब आप इसमें क्या चाहते हो, अब आप इसमें SiO2 का लेयर चाहते हो। आपको पता है, कभी शायद आप लोगों ने EDC वगैरह में पढ़ा होगा कि SiO2 जो होता है वो बहुत अच्छा इंसुलेटर की तरह काम करता है। सिलिकॉन डाइऑक्साइड एक बहुत अच्छा इंसुलेटर की तरह काम करता है और नीचे का जो सिलिकॉन का सरफेस है उसको अनवांटेड कॉन्टामिनेशन से बचाता है, मतलब बाहर की जो गंदगी है, क्योंकि आप जानते हैं, आपको मैं बता देता हूँ, जो हम लोग यहाँ पे बात कर रहे थे, ये जो आपको मैं बोल नहीं रहा था कि ये वाला जो क्या बोलते हैं क्वार्ट्जाइट है, यहाँ से MGS convert हुआ था, MGS बना था। जानते हैं MGS कितना परसेंट प्योर होता है? 97% के करीब ये प्योर होता है। लेकिन 97% प्योर भी हमको नहीं चाहिए। आप जानते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक्स में, इंडस्ट्री में अगर आप जब फैब्रिकेशन की तरफ जाते हैं ना, तो लोग बिल्कुल PPE kit पहन के जाते हैं वहां पे। मतलब एक हमारा सिर का जो एक बाल है ना, वो भी अगर उस पर गिर गया ना, तो वो हिमालय की पर्वत की तरह उसके लिए है, कंपोनेंट्स के लिए जब फैब्रिकेशन होता है बहुत सावधानी से करना होता है। तो ये 97% प्योर जो आपका सिलिकॉन यहाँ पे पाया जाता है वो हमारे किसी भी काम का नहीं है, इसलिए इसको एल्यूमिनियम इंडस्ट्री में भेज दिया जाता है। मतलब जो वो होते हैं क्या बोलते हैं ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री, उन लोग क्या करते हैं इंजन वगैरह बनाते हैं, तो उसमें वो उतना प्योर की उनकी जरूरत नहीं पड़ती, वो इसको यूज कर लेते हैं। तो मेटलर्जिकल ग्रेडेड सिलिकॉन हमारे किसी काम का नहीं आता, इसको इलेक्ट्रॉनिकली ग्रेडेड सिलिकॉन में कन्वर्ट किया जाता है। और इलेक्ट्रॉनिकली ग्रेडेड सिलिकॉन आप जानते हैं 99.999999, 7 बार 9, इतने परसेंट प्योर चाहिए हमको, इतना परसेंट प्योर होता है तब हम लोग यूज कर पाते हैं। वो भी पॉलीक्रिस्टल यूज नहीं कर पाते, सिंगल क्रिस्टल यूज करते हैं जो हमको ओरिएंटेशन चाहिए। तो मुद्दे की बात तो यह है कि इतना परसेंट हमको प्योरिटी चाहिए होता है। तो ऑक्सीडेशन के लिए मुद्दा यह है कि जब हमारा सिलिकॉन बन गया है, ठीक है, ये ऊपर के किसी भी चीज जब हम लोग बाकी और मटेरियल डालते जाएंगे तो ये बेचारा इफेक्ट ना हो जाए ये वाला, इसको बचाने के लिए अपन क्या करते हैं, इसमें ना एक लेयर बिछा देते हैं जिसको बोलते हैं SiO2 का लेयर। तो GATE एग्जाम में भी कई बार ये क्वेश्चन पहले भी पूछा जा चुका है कि SiO2 का लेयर क्यों डाला जाता है, और ये बहुत फेवरेट क्वेश्चन है। SiO2 का लेयर, हम SiO2 एक बहुत अच्छा इंसुलेटर का काम करता है। तो सबसे बड़ी बात तो ये है कि एक कंपोनेंट को दूसरे कंपोनेंट से बचाना रहता है, तो अपन क्या करते हैं बीच में इंसुलेटर लगा देते हैं, क्योंकि सब तो एक ही वेफर के अंदर बैठ रहे हैं। तो हम क्या करते हैं, जैसे एक कमरे को दूसरे कमरे से अलग करना है तो क्या करेंगे अपन बीच में दीवार लगा देंगे, वैसे ही SiO2 एक इंसुलेटर का काम करता है। नीचे वाला जो सिलिकॉन लेयर है उसकी भी वो प्रोटेक्शन करता है ताकि अनवांटेड कॉन्टामिनेशन, मतलब दूसरे गंदगी से ये नीचे वाला लेयर बच पाए, क्योंकि हमको नीचे वाला लेयर 99.99 जानते हैं आप कितना प्योर चाहिए अपन को, ठीक है। तो ऑक्सीडेशन का मतलब होता है ऑक्साइड लेयर का इंट्रोडक्शन। तो देखिए आप यहाँ पे सिलिकॉन समझ लीजिए ये अभी है, आप इसको वेफर समझ लीजिए, गोल शेप का ये वेफर है, ये सिलिकॉन है। ये कौन सा सिलिकॉन है, EGS silicon है, एकदम प्योर वाला सिलिकॉन है। इसमें अब आप क्या करेंगे, देखो एपिटैक्सियल ग्रोथ क्या है, ये एक ऑप्शनल है, आप चाहें तो या ना चाहें तो आप इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। मतलब अगर आपको लेयर, एक लेयर के ऊपर दूसरा लेयर चढ़ाना है तो आप इसको यूज करिए, अदरवाइज अगर आपको नहीं करना है तो आप डायरेक्ट फर्स्ट स्टेप से सेकंड थर्ड स्टेप में आ सकते हैं। तो मान लीजिए आपका एक सिलिकॉन है, सिलिकॉन के ऊपर आपको क्या करना है, आपने क्या किया, ऑक्साइड लेयर का इंट्रोडक्शन कराया, ठीक है। SiO2 आपने यहाँ पे गैस भेजा। SiO2 का जो गैस होता है वो क्या करता है, देखिए यहाँ पे आप देखेंगे ये जो सिलिकॉन का लेयर है, अब ये ऑक्साइड क्या करेगा, सिलिकॉन के साथ रिएक्ट करता है और कुछ इसको कंज्यूम करने की कोशिश करता है, इसको खाने की कोशिश करता है, ठीक है। मतलब आप मान के चलिए कि मिट्टी में जैसे पानी डालते हैं तो मिट्टी भी थोड़ा गीला हो जाता है, है ना, वैसे ही ये थोड़ा सा मतलब क्या बोलते हैं, कंज्यूम होना शुरू हो जाता है, उसके साथ रिएक्ट करना शुरू हो जाता है। ऐसा नहीं है कि पूरा का पूरा सिलिकॉन यहाँ से यहाँ तक का पूरा कंज्यूम हो गया, कुछ हद तक जितना आप ऑक्साइड भेजोगे उतना धीरे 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 ये कंज्यूम होना शुरू होगा। तो सबसे पहले तो ऐसा नहीं है कि इसके जैसे ही आपने ऑक्सीजन भेजा तो ये ऊपर में एक बिल्डिंग बनाता गया और लेयर बाय लेयर बनता गया। सबसे पहला काम ये होगा कि ये जो ऑक्सीजन का लेवल है, सॉरी सिलिकॉन का लेवल है, इसको थोड़ा कम करने की कोशिश करेगा, मतलब इसको कंज्यूम करेगा। तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि ये ऑक्साइड ने क्या किया, सिलिकॉन को कंज्यूम कर लिया। तो अब सिलिकॉन इतना बच गया, पहले इतना आपका टोटल इतना था, उससे कम होके अब इतना हो गया, और ये वाला जो एरिया है ये कंज्यूम्ड सिलिकॉन कहलाएगा, है ना। ये सिलिकॉन के साथ रिएक्ट किया और फिर जब ये इसकी एफिशिएंसी खत्म हुई कि वो और रिएक्ट कर पाए, तो अब ये और साथ में आप ऑक्सीजन भेजते गए भेजते गए, तो ये बेचारा ऑक्साइड लेयर इसमें बढ़ता गया, बनता गया, बनता गया। इस पे न्यूमेरिकल भी आते हैं, बहुत अच्छे न्यूमेरिकल है, आपको एकदम समझ में आ जाएगा जब सॉल्व करेंगे अपन तो। ऑक्सीडेशन करने के दो तरीके, एक होता है ड्राई ऑक्सीडेशन और एक होता है वेट ऑक्सीडेशन, ठीक है। ड्राई ऑक्सीडेशन, देखिए कायदे से तो हम लोगों को सिर्फ ऑक्सीजन इंट्रोड्यूस करना है। अब आप ड्राई करो, चाहे आप डायरेक्टली ऑक्सीजन भेज दो या आप पानी के साथ भेजो, क्योंकि पानी में भी देखिए यहाँ पे आपको नीचे अगर फोटो दिख रहा होगा तो H2 के साथ O2 को आप जब भेजोगे इस मटेरियल पे, और यहाँ पे सब वेफर्स जो सिलिकॉन वेफर्स हैं वो बिल्कुल आड़े खड़े हुए हैं ऐसे, और यहाँ पे जब ये आएगा, ठीक है, और यहाँ हीटिंग किया जाएगा तो आप जानते हैं कि ऑब्वियसली यहाँ पे हाइड्रोजन <clears throat> बाहर हो जाएगा एंड then oxygen इन लोगों के साथ रिएक्ट करना शुरू करेगा और क्या बनाएगा, सबसे पहले वो सिलिकॉन को कंज्यूम करेगा और फिर उसके ऊपर ऑक्साइड लेयर चढ़ाना शुरू करेगा। अब ये कैसे होता है, कितने देर में होता है, ये सब का एक कैलकुलेशन होता है। मतलब अगर आपको मान लीजिए 1.25 mm का ऑक्साइड लेयर चढ़ाना है तो प्रॉपर कैलकुलेशन है कि कितना देर आप ऑक्सीजन यहाँ पे सप्लाई करें कि आपका इतना लेयर आपका बन जाए। तो ये सब पूरा कैलकुलेशन बेस्ड होता है। और थर्ड स्टेप आपको समझ में आया क्या कि अपन क्या कर रहे हैं? मैं आपको एक बार फिर से फर्स्ट स्टेप से बताता हूँ। सबसे पहला स्टेप क्या था कि आपने एक सिलिकॉन वेफर बनाया। दूसरा स्टेप क्या है कि आप अगर चाहते हैं तो इसके ऊपर एक लेयर बना दें, जो आपका मर्जी है वो लेयर। तीसरा स्टेप है आपका ऑक्सीडेशन का, मतलब अगर आपका सिलिकॉन वेफर है इसके ऊपर आपको एक हल्का सा ऑक्सीजन लेयर की जरूरत है, ऑक्साइड लेयर की जरूरत है, जो कि जरूरत है ही, ये इंसुलेशन का काम करेगा, आपको बचाएगा नीचे के लेयर को, तो ये आपको करना ही पड़ेगा। आप कभी कभी मॉस्फेट वगैरह भी पढ़े होंगे तो मॉस्फेट में आप ऐसा देखे होंगे कि यहाँ पे ऐसा वो बनता था GATE वगैरह, और मान लीजिए ऐसा ये बनता था N+N+, ठीक है, यहाँ पे एक लेयर बन जाते थे, ठीक है। और आप देखते होंगे कि यहाँ पे एक SiO2 का लेयर पहले चढ़ाया जाता था, फिर धीरे धीरे उसको हटाया जाता था। तो हालांकि वो मैं मॉस्फेट में आपको बताऊंगा कैसे कैसे होता था, बट ये आप लोगों ने परिचय हुआ होगा कि ऑक्साइड लेयर बिठाया जाता है। तो ये स्टेप होता है ऑक्सीडेशन का, जो ड्राई और वेट से होता है। ड्राई में डायरेक्ट सूखा सूखा ऑक्सीजन भेज दिया जाता है और वेट ऑक्सीडेशन में गीला मतलब वाटर भेजा जाता है और फिर उसको भाप कन्वर्ट करके उसको ऑक्सीजन को इसमें रिएक्ट किया जाता है। तो थर्ड स्टेप आप लोगों को क्लियर है क्या बेसिक फैब्रिकेशन सीक्वेंस में?
Yes sir. Yes sir.
Okay, अगर ये क्लियर है तो फिर हम नेक्स्ट स्टेप में आते हैं। नेक्स्ट स्टेप है फोटोलिथोग्राफी का। नेक्स्ट स्टेप, फोर्थ स्टेप आपका फोटोलिथोग्राफी है, ठीक है। फोटोलिथोग्राफी, अब देखिए ये फोटो को फोटोन मत समझिएगा, ये फोटो बेसिकली देखिए ये क्या हो क्या रहा है, मैं आपको एक एग्जांपल के तौर पे बताता हूँ कि जब घर बनाया जाता है, जैसा मैंने आपको शुरुआत में भी बोला, तो आपको एक नक्शा बनाया जाता है। जैसा जैसा जहां पे खिड़की का में नक्शा होगा वहीं पे खिड़की बनाया जाएगा, है ना। वैसे ही जब आपका एक सर्किट बनाया जाएगा तो ऐसा नहीं होगा कि आपको अगर मान लीजिए कोई आपने एक अच्छा चीज मतलब सोचा है कि ऐसा सा मैं चिप बनाऊंगा बढ़िया, खुद से फैब्रिक वो करूंगा, तो आप कहीं पे भी कुछ भी लगा देंगे, ऐसा तो होगा नहीं। आप प्रॉपर उसको डिजाइनिंग करेंगे, ठीक है। तो डिजाइनिंग करने के लिए क्या किया जाता है ना, एक मास्क बनाया जाता है। मास्क कभी कभी अगर आपको ध्यान होगा या फिर कैसे बताऊं, एक मास्क मान लीजिए एक मास्क बना दिया गया, ठीक है। यहाँ पे एक मास्क है, इसमें ऐसा लिखा हुआ है कि यहाँ पे एक डायोड का जगह होगा, यहाँ पे एक रेजिस्टर का जगह होगा, यहाँ ट्रांजिस्टर का जगह होगा, यहाँ पे कुछ होगा, यहाँ पे कुछ होगा, यहाँ पे इंटरलाइनिंग होंगी, इन दोनों के बीच में कनेक्शन होगा, ऐसे करके। अब ये मास्क मतलब ये एक लेआउट आपने बना दिया, ठीक है, जो आपका एक सर्किट का बोल सकते हैं कि ये खांचा है कि ऐसा आपका सर्किट होगा। अब इस मास्क को लीजिए और आपके मेन जो वेफर है, सिलिकॉन का वेफर है, उसके ऊपर आप रख दीजिए, ठीक है, उसके ऊपर रख दीजिए और उस पर आप मार्किंग कर दीजिए कि भैया ये जो मास्क है वो यहाँ पे होगा, ऐसा टाइप का। जैसे आप कभी किए हैं क्या, जैसे कभी कुछ घर में खीला विला ठोकना होता है या कुछ ऐसा करना होता है, तो आप प्रॉपर कोई सामान, कोई चीज को वहां रखते हैं, फिर पेंसिल से उसको मार्क कर देते हैं कि यहाँ खीला ठोकना होगा, फिर उस सामान को हटाते हैं और फिर उसमें खीला ठोकते हैं। ऐसा होता है क्या, आप लोग कभी अनुभव किए हो क्या?
Yes sir.
हाँ, तो सेम चीज हम लोग यहाँ पे भी करने वाले हैं। यहाँ पे हम ये जो मास्क है, पहले तो हम देखिए फोटोलिथोग्राफी प्रोसेस में पहले तो आप क्या करिएगा, सबसे फर्स्ट स्टेप होगा कि आप पहले मास्क बनाइए। मास्क बन गया, मास्क जैसे ये अगर आपको यहाँ पे दिख रहा होगा ये एक मास्क है। इस मास्क, ये देखिए ये मास्क अगर आपको दिख रहा होगा तो ये मास्क में ये कंटिन्यूअस मास्क नहीं है, बीच बीच में थोड़ा सा स्पेस ऐसे दिया हुआ है। वो स्पेस इसलिए दिया हुआ है क्योंकि वो मास्क बेसिकली देखिए एक जब मास्क बन जाता है ना, मान लीजिए आपने बना दिया मास्क, आपको चाहिए था कि ये वाला एरिया हट जाए, ये वाला एरिया हट जाए। कायदे से क्या हुआ था, ये एक सिलिकॉन लेयर था, ठीक है, सिलिकॉन का वेफर था, उसके ऊपर आपने कुछ लेयर डाल दिया, उसके ऊपर आपने ऑक्साइड का लेयर डाल दिया। अब आपको चाहिए क्या है ना कि आपको एक इधर को बस आपको गड्ढा करना है, इसको आपको मतलब ये वाले पोर्शन को आपको हटाना है, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, आप ना एक मास्क लेंगे, एक कंटिन्यू बड़ा सा मास्क, और उसके बीच बीच में आप होल कर देंगे, तो ये प्रॉपर एक मास्क बन जाएगा। अब आप इसमें यूवी लाइट पास करते हैं। यूवी लाइट पास करने से होता क्या है कि दो तरीके के इफेक्ट होते हैं। देखिए मास्क ना दो तरीके का होता है, एक होता है नेगेटिव मास्क और एक होता है पॉजिटिव मास्क। नेगेटिव मास्क का मतलब ये है कि जिस एरिया में भी यूवी लाइट पड़ेगा वो एरिया थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा। मतलब आप समझ पा रहे हैं कि यूवी लाइट पड़ने से ये मटेरियल थोड़ा सा उसके जो बॉन्ड्स हैं वो टूट जाते हैं, तो ये बिखर से जाते हैं। अगर ये बिखर से जाएंगे तो ये बेचारा कमजोर हो जाएगा, और ये अगर कमजोर हो गया तो आप इसको आसानी से रिमूव कर सकते हो, ठीक है। आप अच्छा, ये सब स्टार्ट होने से पहले मैं आपको एक चीज और बता देता हूँ कि मान लीजिए आपका एक सिलिकॉन वेफर है और आपको कभी चाहिए कि मैं इतना सा पोर्शन को हटा दूं, इतना सा पोर्शन को हटा दूं, इतना सा पोर्शन को हटा दूं, तो आपके दिमाग में ये नहीं आना चाहिए कि बढ़िया मैं नाखून लेता हूँ, नाखून से इसको खरोच खरोच के हटा देता हूँ बढ़िया, या फिर मैं कोई छोटा सा कोई सीजर टाइप का कुछ पिन वगैरह लेता हूँ और इसको खरोच खरोच के निकाल देता हूँ। ऐसा नहीं होता। आपको मैं एक सिंपल सा बात बता रहा हूँ, इसको एकदम गांठ बांध के रख लीजिए याद, कि कभी भी VLSI fabrication में, मतलब कभी भी हम लोग फैब्रिकेशन कर रहे होते हैं तो किसी सिंगल पोर्शन को रिमूव करना बहुत मुश्किल है, ठीक है। एक सिंगल, आप एक छोटा सा भी यहाँ पे छेदा करना चाहते हैं ना, या फिर इसको जगह बनाना चाहते हैं, तो आपको कई लेयर को पास करना पड़ता है, कई स्टेप फॉलो करने पड़ते हैं, तब जाके इतना सा पोर्शन वहां पे कुछ चीजें होती हैं, ठीक है। तो अब मैं आपको धीरे से समझाने की कोशिश करता हूँ। ये एक सिलिकॉन का वेफर था, इसके ऊपर आपने कुछ और लेयर डाल दिया, मान लो सफायर डाल दिया, इसके ऊपर आपने ऑक्साइड लेयर डाल दिया। ब्लू कलर का जो दिख रहा होगा वो मान लो ऑक्साइड लेयर है। आप चाहते हैं कि ये ऑक्साइड लेयर में इतना पोर्शन गायब हो जाए, इतना पोर्शन गायब हो जाए, लेकिन आप डायरेक्टली उसको कर नहीं सकते। आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको एक मास्क लेना पड़ेगा, मास्क बनाना पड़ेगा कि मेरे को इतना पोर्शन को हटाना है, ठीक है। आप उस ठीक है, तो अब जैसे मैंने आपको बोला कि मास्क दो प्रकार के होते हैं, एक नेगेटिव मास्क और एक पॉजिटिव मास्क। नेगेटिव और पॉजिटिव में क्या अंतर होता है कि ये जो मास्क है, ये मास्क में जैसे अगर अपन यूवी रेस पास करते हैं तो ये मास्क क्या करता है, इनको छुपा लेता है। ये यूवी रेस नीचे तो आ नहीं पाते क्योंकि मास्क से बच जाते हैं, लेकिन जहां जहां गड्ढा है, छेदा है, वहां वहां वो यूवी रेस अंदर आ जाते हैं। और इस ऑक्साइड लेयर पे जब पड़ते हैं तो ये दो प्रकार का इफेक्ट करते हैं, या तो इनको ये मजबूत कर देंगे और या तो इनको ये कमजोर कर देंगे। दो तरीके से होता है। अगर यूवी रेस पड़ने से ये जो ऑक्साइड लेयर है ये कमजोर हो गया, जहां जहां पे भी पड़ा वहां वहां पे कमजोर हो गया, तो उसको पॉजिटिव मास्क कहा जाता है। ताकि क्या होता है, जब ये कमजोर पड़ गया तो फिर अपन कोई केमिकल से इसको हटा सकते हैं। ठीक है, तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि ये वाला पोर्शन और ये वाला पोर्शन हट गया। ठीक है, तो इसको अपन बोलते हैं पॉजिटिव मास्क। और अगर हम चाहते हैं कि ये वाला पोर्शन हट जाए, ये वाला पोर्शन और ये वाला पोर्शन, तो हम क्या करते हैं, हम नेगेटिव मास्क का इस्तेमाल करते हैं। नेगेटिव मास्क क्या होता है कि इतने इतने को स्ट्रॉन्ग कर देता है और बाकी सब बेचारे वीक रह जाते हैं, तो वो बाकी सब अपने इनको दूसरे केमिकल से इनको हटाया जा सकता है और सिर्फ ये यही पोर्शन आ जाते हैं। तो देखिए, आप देख पा रहे हैं क्या कि पहले एक अच्छा खासा सिलिकॉन का सबस्ट्रेट था, जो वेफर की मैं बात कर रहा हूँ वो एक बेस लेवल है, इसलिए उसको सबस्ट्रेट कहा जाता है। सिलिकॉन का सबस्ट्रेट था। इसमें अब मैं आपको अब थोड़ा सा और धीरे से समझिएगा। सिलिकॉन के सबस्ट्रेट है, जो मैं आपको ये बोल रहा था ना कि ये जो लेयर है ये क्या लेयर है, ये एक्चुअली फोटो रेजिस्ट लेयर होता है। क्या होता है कि डायरेक्टली अगर आप यूवी रेस पास करते हैं, अब क्या है देखिए, यूवी रेस अगर आप सिलिकॉन के ऊपर डायरेक्टली आप SiO2 लगा दिए, ठीक है, SiO2 का लेयर मान लो है, उसके ऊपर डायरेक्टली आप अगर फोटो आपने उसको पास कर दिया तो क्या होता है कि अंदर का चीजें भी इफेक्ट करती हैं। तो फोटो रेजिस्ट मटेरियल जो होता है वो एक लगाया जाता है। वो कैसे लगाया जाता है, देखिए आप यहाँ पे अगर लेफ्ट हैंड साइड पे देख पा रहे होंगे तो एक वेफर है। जैसे आप कभी एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूँ, कभी आप एक सरफेस लीजिए, सीडी ले लीजिए छोटा सा, इस पे आप कभी ऑयल डाल के देखिए, आप यहाँ पे कभी कोई एक लिक्विड डाल के देखिए और ये गोल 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 घूम रहा है, तो ये अपने आप पूरा फैल जाता है क्या? कभी आप देखें क्या वो बर्तन वगैरह, वो घड़ा वगैरह बनता है तो उन लोग गोल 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 घुमाते रहते हैं, तो वो एक जगह फिक्स रखते हैं हाथ को, वो अपने आप चलता जाता है चलता जाता है। कभी देखे हो क्या ऐसा कुछ? देखो यहाँ पे भी ऐसा हो रहा है कि ये जो सिलिकॉन वेफर है इसको गोल गोल घुमाया जा रहा है। हाँ, सिलिकॉन लेयर है ना, सिलिकॉन वेफर है, सबस्ट्रेट है, इसको गोल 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 घुमाया जा रहा है और उसके ऊपर में एक फोटो रेजिस्ट मटेरियल डाला जा रहा है। ठीक है, फोटो रेजिस्ट मटेरियल क्या होता है कि जैसे ही अपन ऐसे डालते हैं वो अपने आप फैल जाता है पूरे लेयर में। तो सिलिकॉन सबस्ट्रेट में SiO2 का लेयर अपन डाले और SiO2 के लेयर में डायरेक्टली अपन यूवी रेस नहीं पास कर सकते, उसमें अपन फोटो रेजिस्ट मटेरियल डालते हैं। फोटो रेजिस्ट मटेरियल ही बेसिकली क्या करता है कि इनके साथ बॉन्ड बना के इनको पैटर्न में जमाता है। तो बेसिकली देखिए, ये जो आपने ये ऐसा गड्ढा किया है वो किस पे किया है, SiO2 layer पे नहीं किया है, आपने फोटो रेजिस्ट मटेरियल पे यहाँ पे गड्ढा किया है। ठीक है, ये समझ में आ रहा है क्या आप लोगों को?
Yes sir.
कुछ भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन, थोड़ा मोड़ा भी, हाँ या ना, कुछ तो बोलो।
Yes sir. No sir.
Okay, तो देखिए कायदे से अब आपको मैं यहाँ पे सिंपल तरीके से समझा सकता हूँ। सिलिकॉन सबस्ट्रेट के ऊपर में आपने लगा दिया SiO2 का लेयर, ठीक है, ये तो लग गया। सिलिकॉन सबस्ट्रेट कैसे बना? फर्स्ट वाले टेक्निक से इलेक्ट्रॉनिकली ग्रेडेड सिलिकॉन हमने बना दिया, सिंगल क्रिस्टल बना दिया। थर्ड स्टेप में हमने क्या किया, ऑक्साइड लेयर से ऑक्सीडेशन कर दिया, SiO2 का लेयर आ गया है। अब हम क्या करना चाहते हैं, इस ऑक्साइड लेयर में पैटर्न बनाना चाहते हैं। क्या है कि पूरा ऑक्साइड लेयर ही जमा हुआ है तो ऐसा तो हम कर नहीं सकते। हम चाहते हैं कि यहाँ पे हम इस इतने एरिया को थोड़ा सा खाली छोड़ें, इतना सा एरिया को खाली छोड़ें, तभी तो हम आगे का प्रोसेस कर पाएंगे। तो अब इतना प्रोसेस को हम ये इसको खाली कैसे छोड़ें, इसके लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहला स्टेप करते हैं फोटो रेजिस्ट मटेरियल डालते हैं। फोटो रेजिस्ट मटेरियल बिल्कुल यूवी रेज से वो होता है, जिसमें आप क्या करते हैं, एक मास्क बिठाते हैं। मान लीजिए ये वाला मटेरियल को मेरे को हटाना है, तो मैं क्या करूंगा, इतना मास्क लूंगा, इतने को छोड़ दूंगा, फिर ये मास्क लूंगा, इस पैटर्न का मास्क लूंगा, ठीक है। तो और फिर मैं यूवी रेज पास करूंगा। यूवी रेज पास करने से होगा क्या कि ये मास्क इसको बचा लेगा, लेकिन यहाँ यूवी रेज अंदर आ जाएंगे और इस फोटो रेजिस्ट मटेरियल में यहाँ पे अगर ये पॉजिटिव मास्क है तो ये इसको इस मटेरियल को बहुत कमजोर बना देगा। और फिर मैं नेक्स्ट स्टेप में जाऊंगा और नेक्स्ट स्टेप में इसको हटाने की कोशिश करूंगा। तो अगर यहाँ तक आपको अगर क्लियर होगा तो चलिए हम आते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में, और नेक्स्ट स्टेप है इचिंग टेक्निक। देखिए नेक्स्ट आपका जो फिफ्थ स्टेप है वो इचिंग टेक्निक है। इचिंग टेक्निक क्या कहता है? इचिंग का मतलब होता है निकालना। जैसे अपन निकालते हैं किसी भी चीज को निकालते हैं। यहाँ पे अगर आप देख पा रहे होंगे तो राइट हैंड साइड पे तो ये सिलिकॉन है, सिलिकॉन का वेफर था, और आपने मान लीजिए सिलिकॉन डाइऑक्साइड का जो लेयर था उसके ऊपर फोटो रेजिस्ट था, ठीक है। आपका जो एक एरिया खाली हुआ उस एरिया में आप अंदर तक इचिंग करना चाहते हैं, उसको निकालना चाहते हैं, तो ये वो टेक्निक है। इचिंग टेक्निक बेसिकली इसको बोलते हैं removal of material, removal of material, इसको हम लोग इचिंग टेक्निक कहते हैं, ठीक है। जो अनवांटेड एरिया है, जो हमको नहीं चाहिए, उस जगह से मटेरियल को हटाना इचिंग टेक्निक कहलाता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी देख पा रहे होंगे कि कैसे जो एक मास्क अपन बिठा दिए थे, एक फोटो रेजिस्ट मटेरियल बिठा दिए थे, वो सबको आप ये कैसे हट रहा है, ठीक है। इस टेक्निक को हम बोलते हैं इचिंग टेक्निक। देखिए आपको मैं ऐसे ही बता देता हूँ, आपका इचिंग टेक्निक दो प्रकार से होता है। एक होता है वेट इचिंग, मतलब अगर हम लोग कोई केमिकल डाल के, जैसे आपका मैंने आपको बताया ना कि एक सिलिकॉन है, सिलिकॉन के ऊपर क्या है SiO2 का लेयर है, उसके ऊपर आपने फोटो रेजिस्ट मटेरियल डाला और फोटो रेजिस्ट मटेरियल अब आपका क्या बोलते हैं, ये पूरा फोटो रेजिस्ट मटेरियल था, मास्क की वजह से ये वाला पोर्शन थोड़ा कमजोर हो गया। ये वाला पोर्शन कमजोर हुआ तो हम क्या कर सकते हैं कि इस पोर्शन को हटाने के लिए, इस पोर्शन को रिमूव करने के लिए हम एक केमिकल ले आते हैं। ये केमिकल क्या होगा कि इसको ना एक बक्स मतलब एक जार में डाल दिया जाएगा जो केमिकल से भरा होगा। जो केमिकल क्या करेगा, इसके साथ रिएक्ट करेगा और इसको अपने साथ ले उड़ेगा, ठीक है। ये वाला जो है वो इस मतलब जो सॉल्यूशन है उस सॉल्यूशन के साथ रिएक्ट किया और ये वाला पोर्शन हट गया, ठीक है। जैसे कभी कभी आप कुछ जैसे कुछ होता है ना, एक मटेरियल को मान लीजिए घिस दिए और उसको आप पानी में डाल दिए तो वो जैसे वो वाला पोर्शन पानी के साथ रिएक्ट करके हट जाता है और एकदम साफ साफ आपको दिखता है, क्लीन क्लीन टाइप का। वैसे ही ये वाला है कि यहाँ पे थोड़ा सा ये कमजोर हुआ, ये इस सॉल्यूशन के साथ रिएक्ट किया और ये हट गया। तो ओवरऑल आपको क्या मिलेगा, है ना, ओवरऑल आपको क्या मिलेगा कि आपका सिलिकॉन है, सिलिकॉन डाइऑक्साइड है और फोटो रेजिस्ट मटेरियल आपका बढ़िया एक शेप में आ गया है, ठीक है। ये ऐसा शेप में आ गया, ये सारा मटेरियल हट गया है, ठीक है। अब आप क्या कर सकते हैं, आप फिर एक इचिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं और इचिंग का इस्तेमाल करके ये वाले मटेरियल को भी आप हटा सकते हैं, ठीक है। ये भी मटेरियल हट सकता है ताकि ये मटेरियल ऐसा हो जाए। और फोटो रेजिस्ट मटेरियल को तो अपन ऐसे खींच के निकाल, मतलब ये फोटो रेजिस्ट मटेरियल निकल सकता है, इसको कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अल्टीमेटली हमारा जो मटेरियल बनेगा वो कुछ ऐसा बनेगा जिसमें SiO2 का लेयर भी आपका पैटर्न में आ गया। ये एक्चुअली हम ये करना चाह रहे थे कि सिलिकॉन हो और सिलिकॉन जो डाइऑक्साइड का लेयर है ये पैटर्न में आ जाए, लेकिन मैंने आपको बताया ना कि ये आपको हटाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको बेचारे को पूरा फोटो रेजिस्ट मटेरियल लाओ, एक मास्क बनाओ, यूवी लाइट से पास कराओ, फिर इचिंग करो, फिर इचिंग से इसको हटाओ, फिर इसको हटाओ, तब जाके इतना छोटा सा स्टेप होगा। तो इचिंग टेक्निक मतलब अगर आपको कोई भी लेयर को हटाना है तो आपको इतना पूरा प्रोसेस को गुजरना पड़ेगा। तो ये है आपका इचिंग टेक्निक। इचिंग टेक्निक दोनों तरीके से होता है, वेट और ड्राई। वेट का मतलब होता है कि जैसे मैंने आपको बताया कि एक सॉल्यूशन होता है उसमें आप डुबा दो, वो एरिया रिमूव होकर चला जाता है। और एक होता है ड्राई इचिंग। ड्राई इचिंग का मतलब होता है कि एक गैस पास कराओ और इस कदर पास कराओ कि ये पोर्शन हटके रिमूव हो जाए, ये पोर्शन हटके रिमूव हो जाए, उसको अपन ड्राई इचिंग कहते हैं। तो फिफ्थ स्टेप आपको समझ में आया क्या, etching technique?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है। देखो अब मैं आपको जब पूरा एक एक स्टेप बताऊंगा ना ईचिंग के बारे में, हम लोग कोशिश करेंगे कि पूरा आधा लेक्चर हम लोग आधा घंटा पूरा कवर अप करें, तो मैं आपको उसमें क्लियर कर बताऊंगा कि देखिए ईचिंग कैसे कैसे होता है। देखिए एक आप ईचिंग देख पा रहे होंगे तो एक सिंपल तरीके से ईचिंग हुआ। ईचिंग ऐसा भी होता है भाई, अगर आपको कुछ ऐसे शेप का चाहिए होगा तो ऐसा, अगर आपको ऐसा शेप का चाहिए होगा तो ऐसा। तो ईचिंग से ही ये चीजें पॉसिबल हो पाती है, आप कैसे खुद से कुरेद कुरेद के नहीं निकालते हो, ठीक है। ये सब केमिकल्स और गैसेस का ही कमाल है जिसमें आप ऐसा कर पाते हो, ठीक है। तो ये है आपका ईचिंग टेक्निक। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में आते हैं। नेक्स्ट स्टेप आता है आपका छठवां स्टेप, जो है आपका diffusion and ion implantation. Diffusion and ion, देखो डिफ्यूजन का मतलब तो आप समझ रहे होंगे, डिफ्यूजन का मतलब होता है कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट में अपन समझते हैं कि हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन की तरफ जाता है तो उसको अपन डिफ्यूजन कहते हैं, है ना। तो अब देखिए, अब मुद्दे की बात यह है कि आपका सिलिकॉन सबस्ट्रेट बन चुका है, आपका ऑक्साइड लेयर की पैटर्निंग हो चुकी है। अच्छा, मैं फोटोलिथोग्राफी को ये भी बोल सकता हूं कि it is a process of pattern transfer. तो आप शायद गलत नहीं बोलेंगे क्योंकि ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है, which of the following technique is called as pattern transfer. तो पैटर्न देखिए हमको क्या चाहिए था, एक पैटर्न चाहिए था, और पैटर्न ट्रांसफर के लिए अपन फोटोलिथोग्राफी में गए, एक मास्क बनाए और फिर यूवी लाइट से पास कराए इस पैटर्न को पाने के लिए, है ना। तो ये है पैटर्न ट्रांसफर। तो ठीक है, आपका पैटर्न ट्रांसफर भी हो गया, आपको SiO2 का एक बन गया। अब मुद्दे की बात यह है कि मान लीजिए मैं मॉसफेट बनाना चाहता हूं, मैं चाहता हूं कि यहाँ पे N+ हो, यहाँ पे N+ हो, है ना। अगर मैं ये चाहता हूं तो ऑब्वियसली बात है भाई कि पहले तो ये नहीं था, यहाँ पे क्या करूंगा, ये तो पहले ब्लैंक था, इसके अंदर, और ये तो सिलिकॉन था। अब सिलिकॉन के अंदर मेरे को किसी चीज को घुसाना है तो मैं क्या करूंगा, यहाँ से बॉम्बार्डिंग करना शुरू करूंगा। बॉम्बार्डिंग होगा, बॉम्बार्डिंग, तो यहाँ पे ये धीरे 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 अंदर घुसते चले जाएंगे, घुसते चले जाएंगे। इसको हम लोग बोलते हैं डिफ्यूजन। ओके, तो ठीक है, हम क्या पढ़ रहे थे, हम पढ़ रहे थे डिफ्यूजन एंड आयन इम्प्लांटेशन। तो मैं ये बता रहा था आपको कि कैसे जब कभी भी हमारा सिलिकॉन सबस्ट्रेट के ऊपर हमारा SiO2 layer है, इसके अंदर में जब हमको ये बनाना रहता है, जब ये इसको डिफ्यूज कराना रहता है, तो हम इस्तेमाल करते हैं डिफ्यूजन। डिफ्यूजन में करते क्या है, हम धीरे धीरे बॉम्बार्डिंग शुरू करते हैं, और वो बॉम्बार्डिंग क्या होता है, धीरे धीरे यहाँ जमता है और धीरे धीरे अंदर की तरफ जाते जाता है, जाते जाता है, और धीरे धीरे ये अंदर की तरफ होता है। इसको बोलते हैं अपन डिफ्यूजन।
डिफ्यूजन और एक प्रोसेस होता है आयन इम्प्लांटेशन। आयन इम्प्लांटेशन का मतलब ये होता है, देखिए डिफ्यूजन का मतलब ये होता है कि कभी भी हम मान लीजिए यहाँ पे अपन हायर कॉन्सेंट्रेशन लगा दिए और यहाँ पे उसका लोअर कॉन्सेंट्रेशन है। मान लीजिए सिलिकॉन में अपन क्या किए, ये मान लीजिए एन टाइप है, ठीक है, या सिलिकॉन की अगर आप मात्रा देखें तो उसमें जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो कम होते हैं, और अगर आपने N+ बहुत सारा यहाँ पे डाल दिया तो आप जानते हैं यहाँ पे हायर कॉन्सेंट्रेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आ गया और इसके अंदर लोअर कॉन्सेंट्रेशन है, तो ये धीरे धीरे एब्जॉर्ब होना शुरू होगा, धीरे धीरे अंदर की तरफ जाएगा, क्योंकि डिफ्यूजन का मतलब ही हायर से लोअर की तरफ जाना, तो ये अंदर की तरफ जाएगा। इस प्रोसेस को हम प्रक्रिया को डिफ्यूजन कहते हैं। लेकिन कई बार हमको ऐसा लगता है कि अगर हम लोगों को एक लेयर चढ़ाना है, मान लीजिए एक सिलिकॉन का सरफेस है या कोई और सरफेस है, उसके ऊपर हमको कोई लेयर को चढ़ाना है और वो लेयर हमको वो वाले टेक्निक से नहीं करना, बॉम्बार्डिंग नहीं करना, डिफ्यूजन नहीं करना, तो हम क्या करेंगे, एक गन लेंगे, ठीक है, आप जानते हो ना गन होता है पिस्तौल टाइप का, वो ठक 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 मारेगा। अब जैसे मान लीजिए डिफ्यूजन, जैसे आप बोलो कि कोई चीज आपके बॉडी के पास है, अगर आपको कोई उसको बंदूक से गोली से मार दिया तो अब एक गोली आपके बॉडी के अंदर तो ऐसे नहीं जाएगा, लेकिन इतने फोर्स से मारा कि अंदर जाएगा कि नहीं जाएगा। अगर कोई बंदूक से गोली मारता है तो वो आपके फोर्स से मारेगा तो वो गोली आपके शरीर के अंदर जाएगा कि नहीं जाएगा? जाएगा, जाएगी।
जाएगी सर।
Yes sir.
तो ये टेक्निक लगाते हैं आयन इम्प्लांटेशन के लिए। आयन इम्प्लांटेशन का जो टेक्निक होता है वो मैं आपको आगे पूरा स्टेप बताऊंगा, लेकिन आयन इम्प्लांटेशन में यही किया जाता है कि ढक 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 मारा जाता है गोली और इसको उस लेयर को बिठाया जाता है, ठीक है। देखिए आप यहाँ पे देखेंगे ये जो लेयर, ये जो इलेक्ट्रॉन्स है या जो भी है वो अंदर की तरफ आने की कोशिश कर रहा है धीरे धीरे। अगर आप धीरे धीरे अपने आप से जा रहा है तो वो होता है डिफ्यूजन, उसका भी अलग अलग प्रोसेस होता है, ड्राइव इन प्रोसेस वगैरह। और आयन इम्प्लांटेशन मतलब आप सीधा ढक से गोली मार दो, ये अंदर की तरफ जाएगा ही जाएगा, ठीक है। तो इसको बोलते हैं आयन इम्प्लांटेशन। ठीक है, आयन इम्प्लांटेशन एक ऑल्टरनेटिव मेथड होता है और प्रैक्टिकली किया जाता है वैसे इसको, ठीक है। तो आपको अगर डिफ्यूजन और आयन इम्प्लांटेशन का प्रोसेस समझ में आया होगा तो अब हम लोग लास्ट स्टेप की तरफ आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, वो है आपका मेटलाइजेशन। तो सातवां स्टेप आपका मेटलाइजेशन है। अब मुद्दे की बात यह है कि मान लीजिए एक सबस्ट्रेट था, चाहे पी टाइप या एन टाइप जो भी आप ले लो, फिर आपने क्या किया, SiO2 layer बना दिया, फिर आपने ये डिफ्यूजन भी करा दिया, तो ये बढ़िया खांचे खांचे में जहां जहां आपने चाहा वहां वहां ये लेयर्स आते गए आते गए जैसा आपने चाहा। अब आपको पता चल चुका है कि पैटर्न बनाने का काम कौन करता है, फोटोलिथोग्राफी से हो जाता है। आपको पता चल गया है कि ये इसको रिमूव करने का काम ईचिंग से हो जाता है। आपको पता चल चुका है कि इसके अंदर में अगर कुछ चीज घुसाना है तो आपको डिफ्यूजन प्रोसेस से आप इसको घुसा सकते हैं। आपको ये सब पता चल गया है तो आप ये वाला स्ट्रक्चर तो बना सकते हैं। लेकिन मुद्दे की बात ये है कि इनको जब कनेक्ट करने की बारी आएगी, मतलब देखिए यहाँ से जब अब मान लीजिए इसको दूसरे रजिस्टर के साथ कनेक्ट करना है, इसको डायोड के साथ कनेक्ट करना है, इसको किसी और के साथ कनेक्ट करना है, तो आपको आप SiO2 layer तो इंसुलेटर है, तो वो तो कनेक्शन के लिए काम नहीं आएगा ना। तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जैसे यहाँ पे ये लेयर्स दिख रहे होंगे, ये आपका एक चीज को दूसरे चीज के साथ कनेक्ट करते हैं। जैसे हम घर पे भी हम क्या करते हैं कि मान लीजिए एक कंपोनेंट को दूसरे से कनेक्ट करना है, तो अपन क्या करते हैं, वायर से अपन इसको कनेक्ट कर देते हैं। कायदे से तो ये मेटल है, तो इसी प्रोसेस को VLSI में मेटलाइजेशन कहा जाता है। जब अपन क्या करते हैं, ये लेयर बन गया है, ठीक है, SI का सबस्ट्रेट है, यहाँ पे आपका SiO2 का पैटर्न बन चुका है, यहाँ पे आपने डिफ्यूजन कर दिया, ठीक है, डिफ्यूजन करके मान लीजिए N+ को डाल दिया, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, कनेक्शन देंगे। तो कनेक्शन देने के लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पे एक एल्यूमिनियम का पूरा एक लेयर बिठाएंगे। एल्यूमिनियम के लेयर में आप फिर एक मास्क बनाएंगे, जिसमें आपको क्या करना पड़ेगा, मास्क बिठा के इसको आपको ईचिंग करना पड़ेगा। इतना पोर्शन फिर ईचिंग होगा, इतना पोर्शन फिर ईचिंग होगा, तो आपको यहाँ पे एक N+ से एक मतलब क्या बोलते हैं पैड टाइप का या ग्रिप टाइप का जो भी आप इसको ले लें, और यहाँ से आप इसको कनेक्शन दे दें। तो ये बेसिकली होता है मेटलाइजेशन। जब मेटल से हम लोग एक दूसरे को कनेक्ट करते हैं तो वो मेटलाइजेशन होता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे एल्यूमिनियम मेटलाइजेशन, यहाँ पे ये पूरा लेयर ऐसे बिठा रहे हैं ताकि हम दूसरे दूसरे कॉम्पोनेंट के साथ इनको कनेक्ट कर सकें। ये समझ में आया क्या मेटलाइजेशन? मेटलाइजेशन मतलब होता है process of interconnection of components. Components को आपस में इंटरकनेक्ट करने के लिए ताकि एक पूरा सर्किट बन सके, उसके लिए हम मेटलाइजेशन करते हैं। क्लियर है ये पॉइंट?
Yes sir.
इसको किया जाता है स्पुटरिंग टेक्निक से, ठीक है। इसका जो टेक्निक होता है उसको बोलते हैं स्पुटरिंग टेक्निक, अपन उसको आगे देखेंगे, ठीक। तो चलिए हम अपने last step, second last step की तरफ आते हैं। वो है आपका 8th step, जो है आपका स्क्राइबिंग एंड माउंटिंग। अब देखिए आपको जो मैं आपको ऐसे स्ट्रक्चर बता रहा था, ये जो स्ट्रक्चर है ऐसे, ये तो एक छोटू सा स्ट्रक्चर है, मतलब एक छोटा सा मॉसफेट है इतनू सा, जो आप कभी लैब वगैरह में गए होंगे तो एक डायोड या ट्रांजिस्टर एकदम छोटू सा रहता है, ठीक है, ये है। अब ऐसे तो कितने सारे बनेंगे, आप एक पूरे सिलिकॉन वेफर में एक ठोक थोड़ी बनाओगे, ऐसा कितने सारे बनते हैं। तो आपको मैं बता रहा हूं कि देखिए एक पूरा सिलिकॉन वेफर की अगर अपन बात करें तो एक सिलिकॉन वेफर में छोटे छोटे कंपोनेंट कितने सारे बनते हैं, और ये मास लेवल पे होता है, इसलिए इसका नाम VLSI है, वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, मतलब बहुत लार्ज स्केल पे अपन इंटीग्रेट कर रहे होते हैं। तो एक आपका सिलिकॉन वेफर में हम छोटे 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 ऐसे बहुत सारे कंपोनेंट बनाते हैं, और फिर अब कंपोनेंट को तो हमको अलग करना है क्योंकि डायोड अलग चाहिए, ट्रांजिस्टर अलग चाहिए, तो इसको क्या करते हैं हम लोग ऐसे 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 काटते हैं, ऐसे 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 काटते हैं ऐसे, ठीक है, ये इस शेप में ऐसे काटते जाते हैं, तो आपको एक छोटा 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 ऐसे कंपोनेंट आपको निकल निकल के मिलता है। इसको बोलते हैं स्क्राइबिंग एंड माउंटिंग। अब ये स्क्राइबिंग कैसे किया जाता है, <clears throat> देखिए इसके लिए डायमंड का इस्तेमाल किया जाता है। आप जानते हैं diamond is a very hard tool, उसका एक नोकीला पोर्शन से इसको काटा जाता है, ठीक है। <clears throat> तो डायमंड के इससे ये सारे पोर्शंस कटते हैं और एक छोटे छोटे इंडिविजुअल चिप्स में आते हैं। इसके बाद क्या होता है, लास्ट स्टेप होता है नाइन्थ स्टेप, जो होता है टेस्टिंग एंड पैकिंग। अब आपका एक छोटा सा चिप बन के तैयार हो चुका है, ठीक है, चाहे वो डायोड हो चाहे ट्रांजिस्टर, मॉसफेट, जो भी आप चाहो वो आप बना सकते हो। एंड अब उसको पैकिंग करना है। आप देखे होंगे कि आपका जो पैक्ड मटेरियल आता है वो कुछ ऐसा होता है, ये भी अलग अलग शेप के होते हैं। मतलब एक होता है डुअल इन लाइन पैकेज, मतलब अगर इसका जो ऐसा इसके अंदर में क्या है, इसके अंदर में आपका चिप रखा हुआ है, जो चिप को अभी हम लोगों ने ऐसे छोटा सा तोड़ा है, उस चिप के अंदर में ऐसे ऐसे पैर अपन दे देते हैं, पैर क्योंकि उसको कनेक्ट करना है अपन को, आपके बड़े से जो भी आप चिप बना रहे हो उसमें आपको इसको कनेक्ट करना है, तो ऐसे चिप दे देते हैं। अगर दोनों साइड ऐसा है तो उसको बोलते हैं डुअल इनलाइन पैकेज, मतलब दोनों तरफ पैकेज है। देखिए यहाँ पे भी इधर है इधर है। अगर यही चीज अगर चार तरफ पैकेज होता है ना, जैसे कभी कभी ये देखो ये वाला जो आपको दिख रहा होगा, चारों तरफ इसके पैर हैं, इसको हम लोग बोलते हैं क्वाड फ्लैट पैकेज, क्योंकि क्वाड का मतलब होता है चार, तो क्वाड फ्लैट पैकेज हम इस तरीके के पैकिंग को बोलते हैं। ऐसे बहुत सारे होते हैं। देखो यहाँ पे अगर आप कभी सीपीयू को खोल के देखे होगे, मतलब अपने लैपटॉप या कंप्यूटर का सीपीयू को देखोगे तो उसके अंदर में आप देखोगे तो छोटे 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 बॉल्स बने होते हैं। ये देखो, ये ऐसे ये छोटे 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 बॉल्स बने होते हैं ये, ठीक है। इसको हम लोग बोलते हैं BGA, ball grid array, ठीक है, बॉल ग्रिड एरे टाइप से होता है। बहुत सारे टेक्निक होते हैं जिससे हम लोग टेस्ट कर सकते हैं इन सारे डिवाइसेस को कि ये सही काम कर रहा है कि नहीं, और आप इनको ऐसे पैकेज कर सकते हो। तो देखिए यहाँ अगर एक तरफ है ना, ये देखिए ये एक तरफ ऐसा दिखता है, इसको जिप बोलते हैं, ठीक है, इसको डिप बोलते हैं, इसको क्वाड फ्लैट पैकेज बोलते हैं, BGA बोलते हैं, अलग अलग टेक्निक है। तो ये पैकेज का है। तो ओवरऑल अगर मैं आपको पूरा समराइज करना चाहूँ तो हम कहाँ थे, हम यहाँ से गए, धीरे धीरे एपिटैक्सियल ग्रोथ हुआ, ऑक्सीडेशन हुआ, फोटोलिथोग्राफी हुआ, एचिंग हुआ, डिफ्यूजन एंड आयन इम्प्लांटेशन हुआ, मेटलाइजेशन हुआ, स्क्राइबिंग एंड माउंटिंग हुआ, एंड then फिर आपका ये पैकेज बन के कंप्लीट हो गया। तो ये है आपका बेसिक फैब्रिकेशन सीक्वेंस जो आपके फर्स्ट टॉपिक है। तो ये मोस्टली क्वेश्चन पूछा ही जाता है इस एरिया से। अगर आप एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ये सीक्वेंस आपको याद रहना चाहिए। और पिछले साल भी ये क्वेश्चन आया था आपके CSVTU में भी, और हर तरफ से ये इंपॉर्टेंट है। तो I hope आप लोगों को क्लियर है क्या सारा चीज ये?
Yes sir.
Okay.